हेलो दोस्तो नमस्कार उम्मिद करते हैं आप सब अच्छे होंगे दोस्तो आज मेरे पास है आइटल का कीपैड मोबाई जो की फुली सौट है डेट है और इसकी सौट को हम रिमूब करेंगे फ्री चार्जर सौट किलर के मदद से पहले एक बार हम इसकी बैटरी को रिमूब करेंगे फिर इंसर्ट करेंगे और एगवर ओन करने की कोशिस करेंगे आप अब सकते हैं यह मोबाई नहीं हो रहा है तो चलिए एगवर बैटी कीक हम च्क कर लेते हैं। आप देखा रहा है है कि यह लाइक चार्टuba तो चैक्छर्च हैं आपने देखा कि यह मोबाइल फुली स्वाट है डेट है तो चलिए अब हम इसे डिस असंबल कर लेते हैं और फिर प्रीचार्जर स्वाट के मदद से इसकी स्वाट को रिबूब करने की कोसिस करेंगे तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें यह मोबाइल किसी और टेक्निस इनके पास भी गया था लेकिन यह वहां से रिटान आया है तो चलिए इसके स्वाट को आज हम रिबूब करेंगे फिर वही चार्जर स्वाट के मदद से तो आपको दि तो दोस्तों जो पार्ट सौट होगा वह हीट होगा तो चलिए ध्यानपुर्वक हम चेक करते हैं कौन सा पार्ट हीट हो रहा है कौन सा पार्ट गरम हो रहा है दोस्तों बैटरी कनेक्टर के बगल में एक केपासीटर है एक डावेड है इन दोनों में से कोई एक बार सौट है क्यूंकि इन दोनों में कोई एक गरम हो रहा है लेकिन बहुत हीboy हल्खा FREc men के कौन सा पार्ट ज्याइदा गरम हो रहा है दोस्तों आप देख पा रहे हैं पेस्ट आइस्था आइस्था फिघर रहा है याने कि दुनों में से कोई एक पार्ट सौट है तो चलिए पहले हम क्यापसिटर को रिबूप करेंगे इससे नहीं होगा तो हम डाइट को भी रिबूप कर देंगे यह मैंने क्यापसिटर को रिमूप कर दिया हूँ चलिए एक बर इसे चेक करते हैं देखते हैं यह सौट बताता है या नहीं कि हम दोस्तों यह क्वेशिटर सॉठ है तो चलिए अब हम बैटरी कनेक्टर में अपना रिडिंग लेते हैं देखते यह नॉर्माल रिडिंग बताता है या नहीं हां दोस्तों एक तरफ बताया एक और एक तरफ बताया 426 यानि कि हमारा प्रेडिंग नॉर्माल हो चुका है तो चलिए अब हम इसे बैटरी के मदद से ओन करते हैं देखते हैं यह ओन होता है या नहीं दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा मोबाइल सक्सेस्पुली ओन हो चुका है यानि कि इसके स्वास भी बूल निकाल चुका है तो यहीं थी आज की वीडियो दोस्तों पसंदाए वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और पास्वाले बेल आइकन दबाके और सब्सक्राइब करें ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड कर उसका नोटिफिकेशन सब सब पहले आपको मिलें तो मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक के लिए बाई नमस्कार